अच्छा, एक टॉपिक वैसे तो नहीं है, सिलेबस में नहीं है, लेकिन न्यूमेरिकल में एक जगह फंसा हुआ है वो टॉपिक, इसलिए मैं उस टॉपिक को डिस्कस करना चाहता हूं। करूं? हाँ, वो न्यूमेरिकल में फंसा हुआ है। न्यूमेरिकल में एक आप क्वेश्चन देखेंगे, एक डायग्राम बना हुआ है, एनसीईआरटी साथ रखे होगे, बोले नहीं किताबें दूर रखते, कौन किताबों के बीच में बैठे, आप ही खाया करते हो खोपड़ी हमारी। एक डायग्राम बना हुआ है, क्वेश्चन नंबर 1.14, ये दिख रहा है डायग्राम सबको, इसमें कुछ चार्जेस ऐसे घूम रहे हैं। तो ये, ये टॉपिक वैसे सिलेबस में नहीं है, पहले हम बता रहे हैं, लेकिन अब देखिए बदतमीजी इनकी, सिलेबस में आपने टॉपिक तो छोड़ दिया और आपने कहा न्यूमेरिकल लगाओ बेटा। तो अब लिखिए, एक हेडिंग और हम करवा देते हैं, motion of a charge particle या motion of electron in an electric field. Field किसी इलेक्ट्रॉन को, इलेक्ट्रॉन हो या प्रोटॉन हो या कोई चार्ज हो, इलेक्ट्रॉन में लिखिए motion of a charge particle, charge particle, motion of a charge particle in an electric field. किसी Electric field में कोई charge particle किस प्रकार मोशन करता है, उसका पाथ कैसा होता है, किस तरह मूव करेगा, जरा समझिएगा, सावधान। पहले तो Electric field generate हम कर रहे हैं। देखो हमने कहा भाई ये दो प्लेटें हैं, फिर हम कह रहे हैं ये सिलेबस में नहीं है आपके, पहले हुआ करता था, कंपटीशन वालों को देना पड़ेगा, उनको तो पढ़ना पड़ेगा, उनको तो आ, सब कुछ पढ़ना पड़ेगा, ठीक है, वो क्या पूछ ले भगवान जाने, जो जिस लेवल की आप तैयारी कर रहे हैं उसकी मैं बात कर रहा हूं। तो ये पॉजिटिव प्लेट है मान लिया, और ये निगेटिव प्लेट है, सेम साइज की है। तो इसमें एक Electric field जनरेट हो गया जिसकी डायरेक्शन प्लस से दूर माइनस की ओर है। ये Electric field है। अब जरा समझिए, एक charge particle यहां से एंट्री किया, मैं मान लेता हूं ये माइनस क्यू चार्ज है, मैं मान लेता हूं, अब कुछ तो मानना पड़ेगा आपको। और ये यहां से you velocity से एंट्री करता है, जैसे ही यहां एंट्री मारेगा वैसे ही इसको कौन दिखाई पड़ेगा, पॉजिटिव प्लेट। अरे दादा, हाँ, तो क्या करेगा, ये एकदम से घूम जाएगा पॉजिटिव प्लेट की तरफ? नहीं, ये पॉजिटिव प्लेट की तरफ ऐसे घूमना शुरू कर देगा, यानी ये डिफ्लेक्ट हो जाएगा पॉजिटिव प्लेट की ओर। सही मैं कह रहा हूं? ए पॉइंट से एंट्री किया Electric field में और मैंने बताया बी पॉइंट पे पहुंच गया, और वो हॉरिजॉन्टली एक्स डिस्टेंस कवर किया और वर्टिकली वाई डिस्टेंस कवर किया। तो आपको एक्स और वाई में रिलेशन निकालना है। पाथ निकालने के लिए क्या करते थे, आपको याद होगा, <laughs> बोले याद होगा ना पूछा करिए, जब आप याद होगा कह देते हैं तो बिल्कुल खून सूख जाता है। क्यों? क्योंकि याद होगा, जब कल की बात नहीं याद है तो याद होगा आप दो चार महीने पहले की बात को। इलेवेंथ क्लास में प्रोजेक्टाइल मोशन था, वहां पाथ ऑफ प्रोजेक्टाइल था, वहां पर पाथ में एक्स और वाई के रिलेशन निकाला गया था, याद है? कुछ ऐसा ही है, जरा समझिएगा। जैसे ये Electric field में एंट्री किया तो इस पर फोर्स कितना लगा, क्यू इंटू ई, और इसका एक्सेलरेशन कितना हुआ, एफ अपान एम, यानी क्यू ई अपान एम, जो भी इसका मास हो उससे हमसे मतलब फिलहाल नहीं है। अब जरा समझिए, यानी एक तो हॉरिजॉन्टल मोशन है, एक वर्टिकल मोशन है। बात करते हैं, देखिए जो हमने लैंग्वेज लिखा है पहले लिखना पड़ेगा कि suppose in time t the particle, the charge particle reaches from A to B, covers distance x in the horizontal direction and covers y in the vertical direction. ये हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन है, ये वर्टिकल डायरेक्शन है, और वर्टिकल डायरेक्शन में ही हमारा Electric field भी है। तो पहले हम लिखेंगे for the horizontal motion, horizontal motion of particle from A to B. A से बी में हॉरिजॉन्टल मोशन के लिए जो उसकी वेलोसिटी है वो यू है, जो डिस्टेंस कवर की वो एक्स है, और जो टाइम है वो टी है। अब यहां वेलोसिटी है, डिस्टेंस है और टाइम है, इन तीनों का रिलेशन रिलेट करना है। किस इक्वेशन ऑफ मोशन में इन, इनको रख दे, ये रिलेट हो जाए। और कोई बोलेगा? देखिए हॉरिजॉन्टल में क्या कोई फोर्स लग रहा है? हमारा Electric field वर्टिकल है, हॉरिजॉन्टल में कोई फोर्स लग रहा है? नहीं लग रहा है। जब फोर्स नहीं लग रहा है तो हॉरिजॉन्टल में कोई एक्सेलरेशन भी नहीं है, तो वहां distance is equal to velocity into time, distance is equal to velocity into time. तो डिस्टेंस बोले तो एक्स, वेलोसिटी बोले तो you, टाइम बोले तो टी। तो टी की वैल्यू आएगी एक्स अपान यू। इस टाइम को आगे मैं इस्तेमाल करूंगा।
अब जरा वर्टिकल मोशन पे आ जाओ। For the vertical motion of particle, for the vertical motion of particle बोले तो charge particle from A to B. देखिए जैसे ही ये charge particle Electric field के अंदर एंट्री हुआ, क्या इसके पास वर्टिकल डायरेक्शन में वेलोसिटी थी? जैसे ही एंट्री हुआ उसकी बात उसी समय मैं बात कर रहा हूं, जब वो अंदर गया, Electric field ने फोर्स लगाया, एक्सेलरेशन हुआ, तब वो जाके उधर घूमा ना, शुरुआत में तो घूमा नहीं था। तो इनिशियल वेलोसिटी जो वर्टिकल डायरेक्शन में थी यू वाई, वो जीरो थी, यहां यू एक्स थी। सही मैं कह रहा हूं? आपको याद होगा, <laughs> बोले फिर याद होगा, प्रोजेक्टाइल मोशन में एक हाइट से पार्टिकल फेंके जा, फेंका जा रहा था। एक तो हॉरिजॉन्टल फेंक रहे थे, ऐसे पार्टिकल गिर रहा था, एक ऊपर की ओर फेंक रहे थे, ऐसे गिर रहा था, और एक नीचे की ओर फेंक रहे थे। एलेवेंथ क्लास को पढ़ाया गया है, एलेवेंथ क्लास ये लोग जो जुड़े हैं वो एलेवेंथ में थे हमारे साथ, क्यों? कुछ लोग एलेवेंथ में थे ना, तो इसलिए आप बेईमानी नहीं कर सकते, आप पढ़ाया गया है। अच्छा, यहां से यहां तक पहुंचने में टाइम कितना लगा? टी। डिस्टेंस कितनी कवर हुई? वाई, और इसके पास एक्सेलरेशन भी है, तो इक्वेशन कौन सा लगा दें हम? S is equal to U T plus half A T square. तो by equation S is equal to U T zero हो जाएगा, हाफ ए टी स्क्वायर कर दें, तो एस बोले तो वाई, हाफ ए बोले तो Q E upon M, Q E upon M into T square के लिए ये रख दें X square upon U square, X square upon U square. तो अब जरा देखिए यहां पर, यहां क्या क्या चीज कांस्टेंट है? हाफ कांस्टेंट है, चार्ज कांस्टेंट है, Electric field कांस्टेंट है, एम कांस्टेंट है, यू कांस्टेंट है। तो y is equal to K X square. ये पाथ किसका है? पैराबोला का है। तो यानी कि किसी Electric field में किसी charge particle का पाथ कैसा होता है? पैराबोलिक होता है। सही कह रहा हूं मैं? इसे नोट करिए, फिर हम उस न्यूमेरिकल को भी अभी डिस्कस कर लेना है। जो कोई न्यूमेरिकल फंसेगा तो इसी वक्त नोट डिस्कस कर लेना, नोट। अब जरा देखिए एक चीज जो न्यूमेरिकल को डिस्कस करने के लिए हमको यहां डिस्कस करना है।
फोर्स किस डायरेक्शन में लग रहा है? वाई डायरेक्शन में, ठीक है। यहां पर जो हमने प्रूफ किया है y is equal to half Q E upon M into X square by U square, ये इस वाले में <clears throat> कौन सी चीज है जो उस चार्ज के से जुड़ी हुई है? एक चार्ज का Q है, एक चार्ज का मास है, है ना। Q भी चार्ज जा रहा है ना, तो चार्ज से जो जुड़ा हुआ है उसका जो पार्ट है वो उसका चार्ज है, उसका मास है, ठीक है। और Q अपान M को कहते हैं चार्ज टू मास रेशियो, इसको स्पेसिफिक चार्ज भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? स्पेसिफिक चार्ज। आगे पढ़ेंगे आप। तो अगर जिसका Q अपान M ज्यादा होगा उसका Y ज्यादा होगा, नहीं होगा। अगर बहुत सारे charge particle इसके अंदर एंट्री कराएं तो अलग-अलग चार्ज का चार्ज अलग-अलग होगा, उसका मास अलग-अलग होगा। इसका मतलब जिसका Q अपान M और सेम वेलोसिटी से आप एंट्री करा रहे हो, सेम Electric field है, सब कुछ सेम है, इसका मतलब जिसका Q अपान M ज्यादा उसका Y ज्यादा, सही कह सकता हूं मैं इस प्रूफ। आप जरा अपने न्यूमेरिकल पे आइए, सबके पास बुक्स हैं, बुक तो लेके बैठना चाहिए था ना, वैसे भी पढ़ते वक्त बुक और कॉपी सामने होनी चाहिए। देखो ध्यान से, जो डायग्राम बना हुआ है वो डायग्राम कैसा बना पहले समझें। ये Electric field की प्लेट, ये दो प्लेट्स हैं, <coughs> ये पॉजिटिव प्लेट है, ये नेगेटिव प्लेट है। इसका मतलब Electric field की जो स्ट्रेंथ, ये डायरेक्ट, ये जो दूरी है वो तो सेम रहेगी, नहीं रहेगी। अब तीन चार्ज एंट्री कराए गए, एक चार्ज ऐसे गया और जाके ऐसे गया, एक चार्ज ऐसे गया और जाके थोड़ा कम झुका ऐसे, एक चार्ज ऐसे गया और बहुत तेजी से झुक गया। चार्ज वन गया, चार्ज टू गया, चार्ज थ्री गया। आपसे तीन क्वेश्चन पूछ रहे हैं ये। पहले कह रहे हैं चार्ज वन टू थ्री का नेचर कैसा है, बहुत नालायक हैं, झुके जा रहे हैं। अरे बोले ये न्यूमेरिकल था <laughs> ये तो हम ऐसे ही बता देते। इसके बाद एक चीज और प्रूफ, प्रूफ, प्रूफ कराई उन्होंने कि which particle has the highest charge to mass ratio, इसमें Q अपान M हाईएस्ट किसका है तीनों में से।
क्यों? हाँ, आप लिखेंगे, देखिए अब यहां पर आपको इस, इस टॉपिक को थोड़ा लिखना पड़ेगा या आपको बताना पड़ेगा कि if it has the maximum Q upon M then it will bend more. तो चूंकि थर्ड ज्यादा बेंड हो रहा है इसलिए इसका Q अपान M ज्यादा होगा। अर्णव बाबू समझ में आई बात? हाँ, तो ये न्यूमेरिकल चूंकि था, जब तक हम ये प्रूफ करके ना लाते तब तक ये न्यूमेरिकल दिक्कत करता नहीं करता, इसलिए हमने जानबूझ कर न्यूमेरिकल कराया है। अब कराया है तो न्यूमेरिकल भी हमने कहा यही फॉर्मूला देखिए, क्यू बाई एम है नहीं यहां पर। भाई देखो यहां ना तो ई का चार्ज से कोई मतलब है, नहीं है। अगर y is equal to देखें तो आए one upon two Q by M into E into X square by U square. क्या Electric field चार्ज देके चेंज हो रहा है? बोले अच्छा तुम आओ तेज से आजा आजा आजा, ऐसा बोलेगा वो। का एक्स, एक्स हो गया ये वाली चौड़ाई, ये चौड़ाई तो फिक्स है, ये चौड़ाई में Electric field लग भी नहीं रहा भाई, इस तरफ जाने में कोई फोर्स नहीं लग रहा। जिस वेलोसिटी से आप यहां लाके छोड़ रहे हो सभी को सेम वेलोसिटी से छोड़ रहे हो, तो यानी कि केवल क्यू बाई एम है जो चार्ज की वाई को डिसाइड करता है। तो जिसका क्यू बाई एम ज्यादा उसका चार्ज ज्यादा। समझ में आई बात?